भी ध्यान रख करके चलना कि हाँ भाई ये तकलीफ मुझे हो सकता है, ये नेगेटिव पॉइंट इस गाड़ी में है। सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे मेरे भाई। तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले आपको r15 कुछ ऐसे 5 नेगेटिव पॉइंट्स। अगर आप r15 लेने का प्लान कर रहे हो या फिर आपके पास है तभी जाकर के ये वीडियो आपके पास रिकमेंडेशन में गया, आप इस वीडियो को जरूर देखना। और जिसके पास r15 है, क्या मैं गलत बोल रहा हूँ क्या सही बोल रहा हूँ, जरूर कमेंट करके बताना। और साथ ही साथ मेरे भाई ये बात का भी ध्यान रखना कि अगर आप r15 लेने का सोच रहे हो तो इन बातों का भी ध्यान रख करके चलना कि हाँ भाई ये तकलीफ मुझे हो सकता है, ये नेगेटिव पॉइंट इस गाड़ी में है। तो नेगेटिव पॉइंट इसमें थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, शायद मुझे पता नहीं होगा, लेकिन जो मुझे पता है ऐसे 5 नेगेटिव पॉइंट जो कि हर आम इंसान को पता होना चाहिए। अगर वो गाड़ी लेने जा रहा है ये तो उसे पता होना चाहिए। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहला चीज़ यहाँ पर बात करना चाहेंगे आपसे, वो एक स्पोर्ट्स बाइक है, ठीक है ना। उस पर अगर आप वो गाड़ी लेते हो तो आप सोचोगे कि फैमिली पर्पज़ में भी वो गाड़ी यूज़ हो जाएगा, जैसे कि किसी कोई मदर को या फिर सिस्टर को लेकर के जाना है कहीं, तो फिर भाई बहुत मुश्किल होता है, उसमें जाना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि वो गाड़ी का पोस्चर इस तरीके से है। जो राइडर है यानी कि जो ड्राइव करेगा गाड़ी को वह इस तरीके से बैठ जाता है, लेकिन जो पीछे रहता है हल्का सा उठा हुआ सीट रहता है। उसके कारण क्या होगा कि आपका जो भी मतलब लड़के लोग तो चलो बैठ जाएंगे एडजस्ट करके, जो लेडीज़ है वो बैठना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। और भी जैसे स्कूटी वगैरह में रहता है ग्रैब हैंडल पीछे पकड़ने के लिए, तो उस तरीके से भाई उस गाड़ी में कुछ नहीं रहता है, पूरा नेकेड रहता है, तो उसमें थोड़ा सा खतरा है, थोड़ा सा रिस्क है। तो अगर आप वो r15 ले रहे हो तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि उसमें आप भाई घर के लेडीज़ को नहीं लेकर के जा सकते हो कहीं भी, मतलब कंफर्टेबली नहीं लेकर के जा सकते हो, उन्हें डर डर के बैठना पड़ेगा, डर होने की मतलब समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो पहला चीज़ ये हो गया मेरे भाई कि अगर आपको सिर्फ और सिर्फ ऐसे मतलब घूमने फिरने के लिए चाहिए, राइड करने के लिए चाहिए, आप अगर सिंगल चलोगे, अगर आपके घर में पहले से स्कूटी वगैरह है, कोई नॉर्मल बाइक है जिसमें लेडीज़ वगैरह आराम से जा सके, तो मेरे भाई आप ज़रूर के लिए r15 best option है। बाकी अदरवाइज़ कभी भी इमरजेंसी में कहीं भी जाना पड़ सकता है, आप समझ रहे हो ना बात मेरे भाई, कभी वो बाइक नहीं रहा नॉर्मल बाइक, आपको r15 में ही लेकर के जाना पड़ेगा। तो ये इसमें ये हो गया कि भाई इसमें आप लेडीज़ वगैरह को नहीं बैठा सकते हो। आप दूसरा नेगेटिव पॉइंट बताने से पहले आप पहले ये शॉट देखो।
R1 चलाने का यही नुकसान है गाइस, देख सकते हो पूरा हाथ लाल हो चुका है भाई। ये देखो ये भी हाथ पूरा लाल हो चुका है, पूरा बॉडी का वेट हैंडल पर और हाथ पर आ जाता है भाई, इसके कारण पूरा हाथ वगैरह लाल हो जाता है। और सिर्फ और सिर्फ मैं 2 किलोमीटर आया हूँ भाई गाड़ी चला करके अभी, और मेरा हाल चेक करो भाई, हाथ का पूरा लाल हो चुका है भाई। और इस तरीके से बैठना पड़ता है भाई पूरा झुक करके इसमें। तो खैर गाड़ी खराब नहीं है, लेकिन थोड़ा सा भाई इसका पोस्चर ही ऐसा है कि आपको तकलीफ देगा।
आपने ये शॉट देख लिया, इसमें मैं ही भाई गाड़ी को चला रहा हूँ और मेरा हाथ का हालत देख लो किस तरीके से लाल हो चुका है। पूरा बॉडी का जो वेट है भाई उसी में पड़ जाता है, तो उसके कारण पूरा हाथ लाल लाल हो जाता है, फिर अलग लहरने लगता है, मतलब कि पूरा उसी हाथ दोनों हाथ पे ही पड़ता है, because वो गाड़ी का पोस्चर इसी तरीके से है मेरे भाई कि आपका बॉडी का वेट उसमें पड़ना है तो पड़ना है। और अगर फिर हैंडल में भाई लोहा वगैरह रहता है तो उसमें क्या है, फिर उस पर जब लोड पड़ेगा तो हाथ पे ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है, इधर से ही प्रेशर पड़ता है उधर से ही प्रेशर पड़ता है, दोनों तरफ से वेट बराबर पड़ता है, तो उसके कारण भाई हाथ वगैरह में पूरा लाल लाल हो जाता है और हाथ में भाई जलन भी होता है, हाथ में दर्द भी करता है थोड़ी देर बाद। आप गाड़ी ये ले रहे हो तो मेरे भाई आपको क्या चाहिए, राइडिंग ग्लव्स चाहिए, ठीक है ना। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, आप हमेशा कोई भी इंसान राइडिंग ग्लव्स, नॉर्मल इंसान की बात कर रहा हूँ, राइडर लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल इंसान जब भी गाड़ी लेके निकलता है तो मेरे भाई वो राइडिंग ग्लव्स वगैरह नहीं देखता है, वो बस गाड़ी लेता है निकल जाता है। उतना कौन पहनने जाएगा ये वो बस सोचता है वो और फिर निकल जाता है। उसी तरीके से मैं भी गाड़ी लेकर के निकला तो मेरे हाथ का ये हाल हो चुका था। ये हमेशा का था, जब गाड़ी चलाता था तब जाकर मेरा हाथ लाल होता था, हाथ में दर्द होता था, क्योंकि बॉडी का वेट हाथ वगैरह जो है लाल लाल हो जा रहा है और हाथ में दर्द भी होता है मेरे भाई। तो इसका सॉल्यूशन ये रहेगा कि आप गाड़ी लेकर मान लो कहीं भी चल रहे हो तो आपको बीच बीच में रुकना पड़ेगा, आपको हाथ को मतलब थोड़ा सा रेस्ट देना पड़ेगा। दूसरा चीज़ ये हो गया कि आपका जो हाथ है भाई उसमें आपको दिक्कत होगा ये गाड़ी चलाने में। लेकिन इसका सॉल्यूशन ये भी है कि आप राइडिंग ग्लव्स लेकर के चल सकते हो, राइडिंग ग्लव्स पहन लो फिर आराम से चलते रहो, आपका हाथ में उतना दिक्कत नहीं। तीसरा चीज़ है मेरे भाई इसका पूरा बॉडी, मतलब इसका बिल्ड क्वालिटी अगर आप देखो तो थोड़ा कम ही है, क्योंकि इसमें पूरा फाइबर यूज़ किया गया, पूरा फाइबर, कहीं भी आपको मेटल का पार्ट देखने को नहीं मिलेगा। बॉडी का बात कर रहा हूँ, जो मतलब पार्ट्स वगैरह उसमें लगा वो, बाकी अंदर में तो लोहा वगैरह सारा चीज़ है। तो उसका क्या डर है ना मेरे भाई, अगर मान लो बाई चांस गाड़ी कभी भी गिरती है, कभी भी खड़े खड़े भी मान लो कभी कहीं स्टैंड अच्छे से नहीं लगता है, कोई बाइक गिर जाती है, ऐसी बात है गाड़ी है भाई तो गिरेगी, उसमें नुकसान आना तय है। कुछ भी आप कितना ही बचा कर रखो लेकिन वो कभी ना कभी गिरेगी। अगर मान लो वो बाई चांस अगर गाड़ी कभी गिर जाती है ना मेरे भाई, तो आपको मोटा खर्चा हो सकता है, क्योंकि R15 का जो पार्ट्स है वो भी महंगा आता है, प्लस मेरे भाई जो बॉडी है वो भी पूरा फाइबर का, उसके कारण जो है उसका बिल्ड क्वालिटी थोड़ा कमज़ोर है कि एक बार अगर गाड़ी वो गिरा तो 100% उसमें खर्चा दे करके ही जाएगी और अच्छा खर्चा दे करके जाएगी, क्योंकि फाइबर बॉडी है, उसमें कुछ आप एक्स्ट्रा गार्ड वगैरह नहीं लगा सकते हो, इसकी वजह से वो बचे, कहीं स्पेस ही नहीं दिया गया है गार्ड लगाने का, तो आप कैसे लगाओगे, तो इसका भी ध्यान रखना मेरे भाई।
और जो चौथा चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ ना गाइस, इसमें आपका गाड़ी का कोई कसूर नहीं है, कसूर है इंसान का। जैसे कि मान लो अगर आपका हाइट छोटा है ना,
छोट के लिए फिर थोड़ा सा मुश्किल होगा गाड़ी चलाने में, क्योंकि भाई वो गाड़ी का हाइट थोड़ा ज़्यादा है, थोड़ा सा ज़्यादा है गाड़ी का। अगर आपका हाइट वगैरह थोड़ा सा कम है तो मेरे भाई इस गाड़ी को आप ना ही ले तो अच्छा है मेरे भाई, नहीं तो फिर आपको बहुत दिक्कत हो सकता है, क्योंकि इस गाड़ी का थोड़ा हाइट ज़्यादा है। ये जब बाई चांस मान लो कभी जाम वगैरह में फंस जाते हो आप, तो फिर वहाँ तो रोक नहीं सकते हो, गाड़ी खड़ा रख नहीं सकते हो, यहाँ तहाँ स्टैंड लगाना पड़ेगा आपको। तो ऐसा क्या बाई चांस कभी भी देख सकते हो, कभी कभी रोड रास्ता में चलते चलते गाड़ी को रोकना पड़ जाता है इमरजेंसी में, तो उसमें क्या होता है कि आप कब स्टैंड लगाओगे, कब क्या करोगे, उसमें फिर आपका पैर पूरा डगमगा जाएगा अगर आपका हाइट छोटा है तो इसके कारण फिर गाड़ी भी गिरेगी, उसमें भी नुकसान आएगा और आपको भी चोट लगेगा वो अलग। तो मेरे भाई ये सब चीज़ों का ध्यान रख करके कोई भी गाड़ी ले, जिससे कि आपको तकलीफ ना हो, कि गाड़ी को भी तकलीफ ना हो इन फ्यूचर, ठीक है। तो हाइट वगैरह थोड़ा सा छोटा है तो आप जाकर शोरूम जाकर पहले विजिट कर लो, वहाँ पे जाकर बैठ बैठ के देख लो गाड़ी में कि आपका हाइट किस तरीके से लग रहा है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, उसके बाद आप गाड़ी के ऊपर जाओ, ठीक है मेरे भाई। तो इस बात का भी ध्यान रखना। चौथा चीज़ हो गया। चौथा चीज़ की बात करें, कोई भी चीज़ यहाँ पे फंस के आराम से यहाँ पे गिर सकता है। जैसे लेडीज़ अगर बैठ रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे तो आराम से फंस जाए, क्योंकि यहाँ पे तो ज़्यादा स्पेस दिया नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें खुला ही हुआ है। बाकी ये जो है भाई ये कितना ही बचाएगा, जो गार्ड वहाँ पर दिया हुआ है कितना ही बचाएगा। मान लो दुपट्टा का सीधा ऐसा ना हो, लेकिन मान लो दुपट्टा वगैरह एलॉय में फंस जाता है तो भाई कितना बड़ा नुकसान होगा मालूम है आपको। तो ये गाड़ी ले रहे हो तो मेरे भाई एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि ये गाड़ी आपका फैमिली पर्पस में काम एकदम नहीं आने वाली है। आप सोचो कुछ सामान वगैरह भी रख करके लेकर के आ जाए, जैसे नॉर्मल बाइक में आ भी जाता है, लेकिन इस गाड़ी में भाई सब बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है।
है, बहुत ही मुश्किल है। तो अगर आप ये गाड़ी ले रहे हो तो इस बात का ध्यान जरूर रखना कि ये गाड़ी आपका फैमिली पर्पस में एकदम काम नहीं आने वाली है। ये आपका सिर्फ घूमने फिरने के लिए और बस नॉर्मल राइड करने के लिए, आप अकेले या फिर आपके दोस्त वगैरह घूमने के लिए सही है मेरे भाई ये गाड़ी। यही कुछ था भाई आज की इस वीडियो में। मैंने मतलब इस गाड़ी का जो पूरा निचोड़ बता दिया आपको, क्या करना है कैसे करना है, इस गाड़ी में क्या मेजर कमी है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो सब चीज़ सोच समझ के गाड़ी को परचेज करें। जिस तरीके से मैंने भाई डिज़ायर को परचेज किया था ना, तो मैं इसको लेकर के भाई 8 महीना झेला हूँ, बाद जाकर मैंने उसको सेल कर दिया है और फिर मैंने ले लिया ब्रेजा। अब ये गाड़ी को क्या है भाई, मैंने अच्छे तरीके से 1-1.5 महीना रिसर्च किया, उसके बाद गाड़ी का शोरूम, बहुत सारा शोरूम गया, उसके बाद जाकर के ये गाड़ी को मैंने फाइनल किया, क्योंकि ये गाड़ी वैल्यू फॉर मनी भी है और इसमें बहुत ज़्यादा फीचर भी है, सनरूफ से लेकर के एक एक चीज़ है इस गाड़ी में मेरे भाई। कहने का ये मतलब मेरे भाई कि अगर आप गाड़ी वगैरह परचेज़ कर रहे हो तो अच्छे तरीके से सोच समझ परचेज़ करें, तो इससे क्या होगा, आपको ये पछतावा नहीं होगा, आपको मतलब गाड़ी झेलन नहीं लगेगी, आपको लगेगा भाई कि हाँ मैंने कुछ गाड़ी लिया है, ठीक है। अनुसार से सोच समझ के गाड़ी को बाय करें। चलिए आज की इस वीडियो करते हैं यहाँ पर खत्म। अगर वीडियो में कोई भी चीज़ कमी रहे हो जरूर कमेंट करना। मिलता है इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आपके मन में कोई भी चीज़ कन्फ्यूजन रही हो तो भी कमेंट करना।